तो कैसे है आप लोग, Poco X6 Pro Mobile में सिर्फ और सिर्फ 27,000 रूपीज में Mediatic Dimensity का 4NM Architecture में बिल्ड होआ, धमाकेदार प्रफॉर्मेंस वाला एक चिपसेट देखने को मिल रहा है उसके साथ-साथ 1800 nits का brightness वाला AMOLED डिस्पले भी देखने को मिल रहा है और इसके अलावा 64 Megapixel का triple camera देखने को मिल रहा है और भी बहुत कुछ exciting features इस mobile में आपको मिल रहा है तो इस mobile में और क्या का exciting features आपको मिल रहा है जानने के लिए ये वीडियो आपको पूरा देखना पड़ेगा तो hello friends मैं शुश्मीता और आप देख रहे हैं शुश्मीता Tech Reviews चैनल तो पहले ही हम जान लेते हैं के इस mobile में डिस्पले कैसा मिल रहा है इस mobile में आपको मिल रहा है 6.67 inch quad HD AMOLED पांच होल डिस्पले इसका refresh rate है 120 Hz इसका touch sampling rate है 480 Hz इसका brightness है 1800 nits इसमें HDR 10 Plus सपोर्ट करेगा इस डिस्पले के protection के लिए गोडिला ग्लास का यूस किया गया है इस mobile में आपको 6.67 inch का quad HD AMOLED डिस्पले देखने को मिल रहा है यानि यह डिस्पले बड़ा होने के साथ साथ इसका picture quality भी बहुत ही शांदार होने वाला है और उसके साथ 120 Hz का refresh rate मिल रहा है यानि multitasking या regular device का जो कोई भी काम है वह बहुत ही smooth तरीके से आपको करने को मिलेगा और इसके अलावा 480 Hz का touch sampling rate मिल रहा है यानि touch response इस mobile में बहुत ही fast होने वाला है और 1800 minutes का brightness मिल रहा है यानि indoor situation के साथ साथ outdoor situation भी इस mobile के visibility बहुत ही शांदार होने वाला है यह mobile plastic build है और इसमें acrylic back देखने को मिल जाएगा इसमें IP54 splash proof design भी देखने को मिल जाएगा यानि थोड़े से पानी के चीटे या धूल मिट्टी से आपके mobile में वैसा कोई फर्क नहीं आएगा वजन के बार में अगर बात करें तो इस mobile के वजन है 186 gram के आसपास और इसका thickness है 8.25 mm यानि यह mobile light white होने के साथ साथ इसका thickness भी ठीक ठाक है यानि enhanced feelings भी आपको बहुत ही अच्छा मिलने वाला है इस mobile में android 14 operating system hyperways के साथ देखने को मिल जाएगा बैटरी के बार में अगर बात करें तो इस mobile में आपको 5000 image का lithium polymer battery 67 watt fast charger के साथ देखने को मिल जाएगा इसका अलावा type c charging port 3.5 mm headphone port dual speaker car with dolby atmos भी देखने को मिल जाएगा और सबसे अच्छी बात यह है कि इस mobile के inbox आपको 67 watt का एक charger मिल रहा है security के बार में अगर बात करें तो इस mobile में आपको in display fingerprint scanner और face unlock की security system देखने को मिल जाएगा जो 480 hertz touch sampling rate होने की वजय से बहुत ही fast काम करेगा यह mobile तीन color variant में market में launch हुआ है spectre black, poco yellow और racing gray तो आपको कौन सा color पसंद आए? कोमेंट करके ज़रूर बताना क्यूंकि आपके हरे comment मेरे लिए बहुत ही ज्यादा important है रियर camera के अगर बात करे तो इस mobile में आपको 64 megapixel का triple camera देखने को मिलेगा इसका जो primary lens है वो है 64 megapixel का और इसका aperture है f1.79 इसमें optical image stabilization देखने को मिल जाएगा यानि वीडियो उठाने के टाइम आपके हाथ अगर थोड़ा कप भी जाए तो आपके वीडियो stable रहेगा इसके अलावा 8 megapixel का एक ultra wide angle lens और 2 megapixel का एक macro lens देखने को मिल जाएगा इस camera के साथ आप 30fps में 4K वीडियो शूट कर सकते हैं यानि इस mobile के साथ आपका वीडियो या photography का output बहुत ही अच्छा होने वाला है इस mobile के front में आपको 16 megapixel का एक selfie camera देखने को मिल जाएगा इसका aperture है f2.4 और इस camera के साथ आप 60fps में full HD वीडियो शूट कर सकते हैं connectivity की अगर बात करें तो इस mobile में आपको 5G, Wi-Fi 6 Dual Band, Bluetooth 5.4, Dual 4G Volt, IR Blaster और NFC की facility भी देखने को मिल जाएगा प्रोसेसर के बार में अगर बात करें तो इस mobile में आपको Mediatek Diamond City A300 प्रोसेसर देखने को मिल रहा है यह एक 4NM OctaCore प्रोसेसर है और इसका maximum clock speed है 3.35 GHz इसमें Mali G615 MC6 GPU का यूज किया गया है इस mobile में AMOLED डिस्पले का यूज किया गया है उसके साथ-साथ 4NM architecture में बिल्ड हुआ एक प्रोसेसर मिल रहा है और 5000 image का battery मिल रहा है यानि battery backup इस mobile में बहुत ही शांदार होने वाला है इसके अलाबा regular day use का जो काम है या multitasking वेगारा इस mobile में बहुत ही fast और smooth तरीके से होने वाला है और इस mobile के साथ आप high end settings पर smoothly gaming कर सकते हैं और 480 Hz का touch sampling rate होने के वज़े से गेम खेलने के time touch response भी आपको बहुत ही शांदार मिलने वाला है और सबसे आची बात यह है के game खेलने के time mobile में heating का issue ना हो इसे लिए इस mobile में stainless steel vapor chamber cooling system का use किया गया है ये mobile दो storage variant में market में available है 8GB 256GB और 12GB 512GB इसका RAM type है LPDDR5X और इसका storage type है 4.0 इसमें only sim support करेगा और एक mobile में इतना storage मिलने के बाद memory card का जरूरत भी नहीं पड़ता है इस mobile के 8GB 256GB variant का market price है 26,999 और 12GB 512GB variant का market price है 28,999 तो budget के साब से देखा जाए तो इस mobile में आपको एक शानदार stylish design देखने को मिल रहा है उसके साथ साथ एक big AMOLED display देखने को मिल रहा है और एक दमदार performance बाला 4NM architecture में बिल्ड हुआ MediaTek Diamond City का एक chipset देखने को मिल रहा है और इसके अलावा इस mobile के rare camera के साथ आपको 30fps में 4K वीडियो उठाने का मौका मिलेगा यानि इस mobile के साथ आपका regular day उसका काम या multitasking वगेरा भी बहुत ही अच्छा होगा गेम भी इसमें आप बहुत ही अच्छी तरीके से खेल सकते हैं और mobile का video या photography का output भी बहुत ही शांदार होने वाला है तो आपको कैसा लगा ये mobile कॉमेंट करके जरूर बताना और वीडियो अगर अच्छे लगे तो एक लाइक जरूर करके जाना और हां ऐसे ही mobile से लिलेटेड वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जाना